दोस्तों, AkhrotKaPaudha जो है बीज के द्वारा आप किस तरह से उगा सकते हैं और इसकी केयर किस तरह से की जाती है, तो ये पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में मिलेगी, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। तो अखरोट के पौधे की बात करते हैं तो वैसे तो AkhrotKaPaudha जो है ये ठंडे इलाकों का पौधा है, तो इसकी जो खेती होती है वो जो पर्वतीय इलाकों में बहुत ज़्यादा पैमाने पर होती है, जो है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में जो है तो बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ जो है मौसम जो होता है ठंडा होता है, लेकिन इसके इसके जो पौधे होते हैं ठंड के मौसम में जो है ठंड जहाँ पर ज़्यादा पड़ती है वहाँ पर बहुत ही अच्छे से इसकी इनके पौधों की ग्रोथ होती है और जो है तो ये जल्दी फ्रूट देने लग जाते हैं। और उसके बाद जो है तो अगर आप मैदानी इलाकों में भी इनके पौधे अगर आप लगाना चाहते हैं तो बहुत आसानी से जो है तो इसके पौधे उगा सकते हैं और आपके पौधे बहुत ही अच्छे से जो है तो इनकी ग्रोथ होगी और बहुत ही अच्छे से चलेंगे भी और इसमें फ्रूट भी आएंगे। तो इसके लिए जो है तो आपको पह-, सबसे पहले इसके सीड लेने होंगे। तो आपको जो कागज़ी वाले जो मार्केट में जो कागज़ी अखरोट आते हैं तो वो अच्छी क्वालिटी के जो है तो अखरोट लेने हैं, जो कि उसके बाद जो है तो इनको लगाने से पहले एक हफ्ते के लिए जो है तो उसके सीड को जो है पानी में भिगो देना है। सीड को इसलिए भिगोया जाता है क्योंकि इसका जो छिलका होता है वो थोड़ा हार्ड होता है और भिगोने से जो है तो छिलका जो है थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। तो अगर आप एक हफ्ते जो है पानी में भिगो के रखते हैं और उसके बाद जो है उसके सीड को आप उगाते हैं तो वो जो है पौधा उसका जो सीड है बहुत ही जल्दी जो है तो उग जाता है। तो इसके लिए जो है तो अगर आप गर्मियों में अगर आप लगा रहे हैं इसके सीड को तो गर्मी या बरसात के मौसम में तो वो जो है एक महीने का समय लगता है इसके सीड को उगने में। और उसके बाद जो है तो सर्दी के मौसम में अगर आप इसके सीड को उगाते हैं तो सर्दियों में जो है तो एक दो महीने का कम से कम दो महीने का जो है तो टाइम लग जाता है इसको उगने में। इस तरह से जो है बहुत आसानी से जो है तो आप उगा सकते हैं और इसमें फ्रूट भी पा सकते हैं। और इसमें अखरोट में ये जल्दी फ्रूट पाने के लिए जो है तो इसमें ग्राफ्टिंग विधि की जो होती है वो उसको किया जाता है। तो ग्राफ्टिंग विधि एक ऐसी विधि है जो कि कम समय में जो है तो फ्रूट देने लग जाते हैं इसके पौधे, इससे तैयार पौधे। इसके लिए जो है पहले जैसे कि किसी पेड़ पर जैसे फ्रूट आ रहे हैं तो उसी की ब्रांच इसमें ज्वाइंट की जाती है, तो उसके करने से जो है तो इसमें दो से तीन साल में जो है तो फ्रूट आने लग जाते हैं। और सीड के द्वारा अगर आप पौधा उगाते हैं तो ये जो है सात से आठ साल का लंबा समय लग जाता है सीड से उगा के उसमें फ्रूट पाने में। तो इस तरह से बहुत आसानी से जो है तो आप अखरोट के पौधे अपने घर में ही उगा सकते हैं। तो आप घर में अखरोट का जो सीड है उससे आप पौधा उगाइए तो बहुत आसानी से जो है तो उग जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और अभी, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल आएंगे उसको भी प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए।